Hello students, welcome back. So आज के इस वीडियो में हम Cholesky Method को डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है और आ, ये देखेंगे कि किस तरीके से किस system of equation पे हम ये Cholesky Method अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और ये जो system of equation आपके पास दिख रहा है यही हम आज के इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। सो प्लीज़ जो लोग इस चैनल पर नए हैं, I request you to subscribe the channel. Thank you. Let's move. Iterative method हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जैसे गॉस जैकोबी और Gauss Seidel method is already done. और जनरल मेथड आपको system of equation को सॉल्व करने का आपको पता ही है, क्रैमर्स रूल और matrix inverse method. Direct method में हम गॉस एलिमिनेशन मेथड के हम के बारे में हमको पता ही है। अगर नहीं पता है तो आप जब मैंने गेट के क्वेश्चन कराए थे तो आप उसमें जाके देख सकते हो, गॉस एलिमिनेशन मेथड उसमें है, बहुत सिंपल है, टेन ट्वेल्थ लेवल में भी आप ये करते हो। गॉस जॉर्डन मेथड भी है जिसमें आप ए इनवर्स निकालते हो, आप लोगों को याद होगा। एलयू डिकम्पोजिशन मेथड में हम क्या करते हैं कि दो तरह के मेथड होते हैं, एक मैट्रिक्स जो कॉफिशिएंट मैट्रिक्स है या मैट्रिक्स को हम क्या करते हैं डिकम्पोज कर लेते हैं कि दो प्रोडक्ट किसी दो आ, आ, मैट्रिक्स के प्रोडक्ट में, जैस, जैसे एल उसको एक लोअर ट्रायंगुलर और अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के प्रोडक्ट में लिख लेते हैं। एल में जो एल आई आई अगर वन होता है तो हम उसको डूलिटल मेथड बोलते हैं, और अगर यू आई आई वन होता है तो उसको हम क्राउड्स मेथड बोलते हैं। ये ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा अगर आप Cholesky Method देख रहे हो। Cholesky Method भी एक तरह का एल यू डिकम्पोजिशन मेथड ही है, उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। पहले ये देख लीजिए, ये system of equation हमें सॉल्व करना है यूजिंग the Cholesky method. अब Cholesky Method को सॉल्व करने का कंडीशन क्या है, एक आ, अभी आगे मैं डिस्कस बता दूंगा। तो उससे पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि स्टेप वाइज स्टेप हमें कैसे चलना है इसमें। पहला स्टेप है आपके पास जो भी system of equation दिया है उसको मैट्रिक्स फॉर्म में चेंज करना है। इसको मैंने मैट्रिक्स फॉर्म में चेंज कर दिया तो हमारे पास ये इस तरह का मैट्रिक्स आ गया। अब आप ध्यान से देखो और ये बताओ ये ए किस तरह का मैट्रिक्स है। Let me know please, and you have three seconds. जिस लोगों ने जिनको पता लग गया है कि ये किस तरह का मैट्रिक्स है, वेल एंड गुड। ये आप देखोगे ध्यान से कि ये मैट्रिक्स जो है वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अगर आप ध्यान से देखोगे ए आई जे पोजीशन जो है ए आई ए जे आई पोजीशन के इक्वल है। ठीक है, तो ये कंडीशन जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है Cholesky Method के लिए। जो भी system of equation दिया होगा उसको जब आप मैट्रिक्स फॉर्म में चेंज करोगे तो ये जो मैट्रिक्स है कोफिशिएंट मैट्रिक्स वो सिमेट्रिक होना चाहिए एंड पॉजिटिव डेफिनेट मैट्रिक्स होना चाहिए। पॉजिटिव डेफिनेट मैट्रिक्स का क्या मतलब है कि जो उसके प्रिंसिपल माइनर है सारे वो पॉजिटिव होने चाहिए। ठीक है, सो अगर मैट्रिक्स पॉजिटिव डेफिनेट है, सिमेट्रिक है, then Cholesky method can be apply. और Cholesky Method में अप्लाई करने के लिए हम क्या करते हैं, एल इस ए को किस तरीके से लिखते हैं वो अभी हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए ए x इक्वल टू बी में जब आपने चेंज किया और इस तरह का सिमेट्रिक मैट्रिक्स आपके पास बन गया है तो हम क्या करेंगे, इस ए को आपको पता है एल यू डिकम्पोजिशन मेथड में हम क्या करते थे, ए को डिकम्पोज कर देते थे मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स से, like L in multiply by U, जिसमें एल लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स होता था, यू अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स होता था। यहाँ पर एक सिंपल माइनर सा मॉडिफिकेशन करना है, इस यू को हम एल ट्रांसपोज लिख देते हैं, क्योंकि एल अगर लोअर लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है तो U L transpose obviously upper triangular matrix होगा। तो यहाँ पे u की प्लेस पे हम L ट्रांसपोज लिखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A equal to L into L transpose, ठीक है। अब A x equal to B की जगह जब आप A equal A equal to L into L transpose लिखोगे तो ये इक्वेशन बन जाएगी L L transpose x equal to B. अब इस L ट्रांसपोज x को हमें लेना है y, ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। L ट्रांसपोज x को लेना y, L ट्रांसपोज x को लेना है y, L ट्रांसपोज x को लेना है y। तो हमारे पास L trans L multiply by L transpose x equal to B, ये क्या बन जाएगा L Y equal to B, ठीक है। L ट्रांसपोज x को मैंने ले लिया y, तो ये बन जाएगा आपके पास L Y equal to B. L Y equal to B से हम y की वैल्यू निकालेंगे और इस y की वैल्यू को वापस यहाँ रिसब्सटीट्यूट कर देंगे तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी और यही हमें निकालना है। तो चलो देखते हैं। जैसे ही आप L into L transpose equal to A लिखोगे, L आपको पता है लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, उसको मल्टीप्लाई कर रहे हो आप, आप L ट्रांसपोज मतलब आ, उसी के ट्रांसपोज से, तो एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स बनेगा। और RHS में भी आपके पास एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है जो कि A है। तो जब आप इसके एंट्रीज को इक्वेट करोगे तो आपके पास L one one, L two one, L two two, L three one, L three two, L three three की वैल्यूज आ जाएंगी। जैसे ही इन एंट्रीज की वैल्यू आई, इसका मतलब ये है कि आपका काम हो गया है, L और L ट्रांसपोज की वैल्यू आपको निकल जाएगी, ठीक है। This there is a direct formula also with which you can find the values of L I J also, okay. So ये हमारे पास system of equation दिया था, L ये था, L ट्रांसपोज हमने ये एज्यूम किया है और उसके बाद आ, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे और A के इक्वल रख देंगे। A के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास L one one square is equal to क्या आएगा फोर, it means L one one की वैल्यू क्या आएगी टू। एल वन वन की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे तो L one one L two one equal to क्या है टू, तो एल वन वन की value two, two multiply by L two one equal to two means L two one की वैल्यू आ गई वन। सिमिलरली एल थ्री वन की वैल्यू निकाल सकते हैं, उसी तरह L two two, L two three two और एल थ्री थ्री की वैल्यू हम निकालेंगे। ये आपके पास डिस्प्ले है, बहुत नाइसली इसको किया गया है, आप देख सकते हो। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, इस वजह से डायरेक्टली मैं वैल्यूज़ आपको दिखा रहा हूं कि एल वन वन की वैल्यू टू है, एल टू वन की वैल्यू वन है, एल थ्री वन की वैल्यू क्या आ जाएगी सेवन, एल टू टू की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर, एल थ्री टू की वैल्यू क्या आ जाएगी minus three and finally L three three की वैल्यू आ जाएगी फाइव, ठीक है, क्लियर। सो आप कंपेयर करके देख सकते हो, यहाँ से इक्वेट करके मैंने लिखा है।
एल वन वन की वैल्यू आप यहाँ सब्सटीट्यूट करोगे तो एल टू वन और एल थ्री वन की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे एल टू वन की वैल्यू डालोगे तो एल टू टू की वैल्यू आ जाएगी। L two two, L two one और एल थ्री वन की वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे तो एल थ्री टू की वैल्यू आ जाएगी और यहाँ पे एल थ्री वन और एल थ्री टू की वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे तो एल थ्री थ्री की वैल्यू आ जाएगी। मीन्स आपके एल की सारी एंट्रीज आ चुकी है। अब इन सारी एल आई जे की वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं। डायरेक्ट फार्मूला से भी आप निकाल सकते हो, it is up to you which formula you like to use. L I's की वैल्यू, एल आई जे की वैल्यू मैंने सब्सटीट्यूट की तो हमारे पास एल आ गया, इसको ट्रांसपोज किया तो हमारे पास एल ट्रांसपोज की वैल्यू भी आ गई। अब हम वही प्रोसेस अप्लाई करते हैं जो हम एल यू डिकम्पोजिशन मेथड में करते हैं। जैसे ए को मैंने एल इंटू एल ट्रांसपोज लिखा है तो हमारा ए x इक्वल टू बी जो है वो बन जाएगा L L transpose x equal to B. इस L transpose x equal L transpose x को मैं क्या ले लूँगा, वाई। ओके, जैसे ही मैं L transpose x equal to Y लेता हूँ, मैं एज्यूम कर लेता हूँ वाई की वैल्यू मैंने ये ली है y one y two y three, तो L transpose x equal to Y लूँगा तो ये बन जाएगा हमारे पास L Y equal to B. तो L Y equal to B, L की वैल्यू ये रही, बी की वैल्यू हमारा आर एच एस में है fourteen minus one zero one and one five five. यहाँ से आप फॉरवर्ड सब्सटीट्यूशन करोगे तो आपके पास y1, y2, y3 की वैल्यू निकल जाएगी। Forward substitution means two multiply by y1 equal to fourteen means y1 की वैल्यू क्या आएगी seven. y1 plus four y two equal to negative of one zero one, मतलब कि वाई वन की वैल्यू सेवन सब्सटीट्यूट करेंगे, सेवन को यहाँ ले जाएंगे, माइनस वन जीरो एट हो जाएगा। Four y two is equal to minus one zero eight, it means y two equal to minus twenty eight. Okay, और seven y one minus y two plus five y three से हमारे पास वाई थ्री की वैल्यू आ जाएगी जब हम वाई वन इक्वल टू वन और y two equal to minus twenty eight substitute करेंगे। तो हमारे पास y one, y two, y three की वैल्यू आ गई है। अब वाई की वैल्यू निकलते ही हमें क्या करना था बताओ, हमने एल ट्रांसपोज x को y लिया था, यहाँ से y की वैल्यू निकल गई थी, sorry L y equal to B से हमारे पास y की वैल्यू निकली है। अब L transpose x equal to y है, यहाँ पे हम y की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। L transpose की वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हो, x की वैल्यू आपको निकालनी है यहाँ से। अब आपको बैकवर्ड सब्सटीट्यूशन करना है तो फाइनली आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। बैकवर्ड सब्सटीट्यूशन मीन्स नीचे से स्टार्ट करेंगे, five z equal to five means z equal to one, four y minus three z equal to minus twenty seven, z की वैल्यू वन है तो क्या आ जाएगा four y minus three equal to minus twenty seven, मतलब four y equal to minus twenty seven plus three, मतलब y four y equal to minus twenty four, so it means y equal to minus six. Okay, means minus twenty four divide by four.
सिमिलरली z और x की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी, ठीक। X की वैल्यू थ्री आई है, यही मुझे निकालना था। X equal to three आई है, y equal to minus six और z equal to one. This is our final solution. I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि Cholesky Method को किस तरीके से करना है। If you like the video, just like, give it a thumbs up, subscribe the channel. Thank you so much for watching. See you in the next video.